हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Roshan Sah study point में। तो बच्चों, आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ का जो geography का Sample Paper है इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी को पता है कि जो हमारा geography का जो पेपर होने वाला है ये तीन घंटे का पेपर होगा, जिनमें से ये हम सत्तर नंबर का हमारा पेपर होगा बच्चों। तीस नंबर जो है वो आपके प्रैक्टिकल के होंगे और सत्तर नंबर थ्योरी के जो आपको पेपर में करना है, और तीस नंबर जो स्कूल से आपको प्रैक्टिकल के मिलेंगे। तो शुरू करते हैं। अगर बात की जाए इस Sample Paper में आपके कुल तीस प्रश्न होंगे और सभी प्रश्नों के उत्तर देना क्या है आप सभी के लिए अनिवार्य है। इसको मुख्यतः पांच खंडों में बांटा गया है, क, ख, ग, घ और ण, ठीक है ना। इस प्रकार ये क्या है, पांच खंडों में इस Sample Paper यानी आपका जो पेपर होगा इसे बांटा गया है। इसके अंतर्गत क्या होंगे, आपके जो एक से लेकर सत्रह तक जो प्रश्न होंगे वो आपके बहुविकल्पीय होंगे, यानी आपके जो एमसीक्यूज के पेपर होंगे, यानी एमसीक्यूज के इसमें क्वेश्चन होंगे एक से सत्रह तक, और ये एक एक नंबर के प्रश्न होंगे बच्चों। दूसरा क्या है, खंड ख में अगर बात की जाए तो अट्ठारह से लेकर उन्नीस तक, ठीक है ना बच्चों। ये क्या जो अट्ठारह से लेकर उन्नीस तक जो है ये आपके स्रोत आधारित अर्थात ये पैसेज होगा बच्चों, जिसमें से हमें क्या करना है, पैसेज में से पढ़ के हमें उत्तर देना है। अगर खंड ग देखा जाए तो आपके बीस से लेकर तेईस तक ये लघु स्तरीय प्रकार के प्रश्न होंगे बच्चों, जिसमें आपके ये तीन तीन नंबर के प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न का जो उत्तर है आपको अस्सी से सौ शब्दों में लिखना है, ठीक है बच्चों। इसके साथ साथ अगर बात की जाए घ, यानी हमारा जो चौथा सेट है यानी घ में, इसके अंदर क्या करना है, चौबीस से लेकर अट्ठाईस तक इसके अंदर दीर्घ उत्तरीय प्रकार के प्रश्न होंगे, ठीक है। और हमारा प्रत्येक प्रश्न का जो उत्तर है बच्चों वो एक सौ बीस से लेकर डेढ़ सौ शब्दों में हमें इस पे उत्तर को लिखना है, ठीक है बच्चों। और जो हमारा अंतिम खंड है उसके अंदर क्या है बच्चों, उनतीस से लेकर तीस तक ये मानचित्र के आधार पर ये प्रश्न होगा बच्चों, ठीक है। और ये क्या होता है, ये दो प्रश्न होंगे जो पाँच पाँच नंबर के, यानी एक इंडिया का मैप होगा बच्चों और एक आपका होगा वर्ल्ड का, और ये दोनों ही आपके दस नंबर के होंगे बच्चों, ठीक है ना। तो शुरू करते हैं हमारा Sample Paper.
तो बच्चों इसमें हमारा पहला प्रश्न है कि विश्व में जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? आर्थिक कारक बच्चों इसके अंदर पूछा है। तो आप लोगों को पता होगा कि वैसे जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों की बात की जाए तो इसका ऑप्शन है नगरीकरण, ठीक है ऑप्शन। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी आईएलओ ने मानव विकास के किस उपागम को प्रस्तावित किया है? तो बच्चों आईएलओ द्वारा अंतर आधारभूत आवश्यकता उपागम को प्रस्तावित किया गया है। आप सभी को पता है कि मानव विकास के जो उपागम है वो प्रोफेसर अमर्त्य सेन द्वारा दिया गया था। तो इसका राइट आंसर है आधारभूत आवश्यकता उपागम।
नेक्स्ट बच्चों हमारा प्रश्न है कि परिवार नियोजन के उद्देश्य से संबंधित निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो बच्चों इसमें है कि जन्म दर को नियंत्रित करना, परिवार नियोजन का उद्देश्य क्या है? जन्म दर को नियंत्रित करना। दूसरा ऑप्शन है बच्चों के जन्म के बीच अंतराल रखना चाहिए, यानी अंतर थोड़ा होना चाहिए कि जैसे एक साल या दो साल के बीच बच्चा, ऐसा होना चाहिए। महिलाओं के स्वास्थ्य को बेहतर करना चाहिए। और चौथा है बच्चों की मृत्यु दर को कम करना चाहिए। ये हमारे चार ऑप्शन है, इसमें विकल्प बताने हैं कौन सा इसका विकल्प सही है। तो बच्चों इसका विकल्प जो है यानी जन्म दर को नियंत्रित करना चाहिए, इसके साथ साथ बच्चों के जन्म के बीच हमें क्या रखना चाहिए, अंतराल रखना चाहिए, यानी अंतर होना चाहिए। इसके साथ साथ महिलाओं के, अगर बात की जाए महिलाओं के स्वास्थ्य को भी बेहतर बनाना चाहिए। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट अगर बात करते हैं, नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन, ट्रक कृषि का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो बच्चों ट्रक कृषि के बारे में आपने पढ़ा ही होगा कि ट्रक कृषि के अंतर्गत क्या होता है कि जो फसलें होती हैं या जो फल होते हैं या सब्जियां, ठीक है ना, तो बेसिकली इसके अंदर सब्जियों को क्या होता है, खेतों से कहाँ पहुंचाना, मतलब जहां बाजार है वहां तक ट्रक के द्वारा पहुंचाना ट्रक कृषि कहलाता है। तो इसका ऑप्शन है राइट, डी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सा वाणिज्यिक डेयरी कृषि का सबसे बड़ा क्षेत्र है? ठीक है बच्चों, हमने पिछली बार भी डिस्कस किया था वाणिज्यिक डेयरी कृषि। डेयरी कृषि क्या होती है, जिसमें दूधारू पशुओं को पाला जाता है। तो हमें बताना है निम्नलिखित में से कौन सा देश है जहां डेयरी कृषि की जाती है। तो इसका ऑप्शन आंसर जो है तो उत्तरी पश्चिमी यूरोप, यानी ऑप्शन ए है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात बच्चे बच, बात करते हैं कि चारे की फसलें निम्नलिखित में से किस प्रकार की कृषि का मुख्य घटक है। जो चारे वाली फसल है वो किसका उदाहरण है? तो बच्चों चारे वाली जो फसल है वो हमारा मिश्रित कृषि का उदाहरण है। तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न बात करते हैं, देश में निम्नलिखित देशों में से किसका मानव विकास सूचकांक क्रमांक सर्वोच्च है? मतलब कहने का मतलब है कि किस देश का मानव विकास सूचकांक सबसे ज्यादा है या मानव विकास सबसे ज्यादा है। तो बच्चों इसका जो ऑप्शन है इसका ऑप्शन सी सही होगा, यानी ऑस्ट्रेलिया ज्यादा है इसके अनुसार।
नेक्स्ट हमारा बच्चों प्रश्न है आठवां, इसमें बात करते हैं निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। पहला है कथन, यानी सूचनाओं के अंकीकरण के साथ दूरसंचार का धीरे धीरे कंप्यूटर के साथ विलय हो गया है। दूसरा ऑप्शन है परि दूसरा है कथन, यानी परिणाम स्वरूप का परिणाम स्वरूप एक समन्वित नेटवर्क बना जिसे इंटरनेट के नाम से जाना जाता है। तो बच्चों इसका जो आंसर है, इसका जो आंसर है आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर है सी, कथन व, यानी कथन फर्स्ट और कथन सेकंड सही है और कथन सेकंड क्या करता है, कथन फर्स्ट का परिणाम दिखाता है। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सा प्रवास के प्रतिकर्षक कारक है। हमने पहले ही बात कर चुके हैं बच्चों कि प्रवास के दो प्रभावित दो कारक होते हैं, एक होता है अपकर्षक, एक होता है प्रतिकर्षक। और मैंने वीडियो में भी बता रखा है प्रतिकर्षक में हमें नेगेटिव चीजें बतानी है, यानी प्राकृतिक आपदाएं। तो इसमें हमें बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रवास के प्रतिकर्षक कारक से संबंधित है। तो इसके अंदर जो हमारा आंसर होगा वो है हमारा प्राकृतिक आपदा, यानी इसका ए आंसर हमारा सही होगा। नेक्स्ट बात करते हैं निम्नलिखित राज्यों में से किसकी 2001 से लेकर 2011 तक अगर बात की जाए दशक में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक रही है। तो सबसे अगर बात की जाए 2001 से 11 के बीच में सबसे अधिक जनसंख्या अगर बात की जाए वृद्धि दर वाला जो राज्य है वो हमारा है मणिपुर। तो इसका आंसर ए बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट बात करते हैं आधुनिक भारतीय भाषाओं में को बोलने वालों की संख्या के अनुसार अधिकतम से न्यूनतम के सही क्रम वाले विकल्पों को चुनिए। तो बच्चों ये हमारा प्रवास वाला चैप्टर से है, तो ये क्वेश्चन, ये हमारा चैप्टर ये नहीं आ रहा है, तो हमें इसको नहीं डिस्कस करना है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है दिए गए संसाधनों को या दिए गए संसाधनों को पढ़िए और सामुदायिक संसाधनों से सही विकल्प चुनिए। हमें इसमें सामुदायिक संसाधनों के बारे में बताना है कौन सा सही है। तो सामुदायिक अगर बात की जाए तो पहला है ग्रामीण जलाशय, ग्रामीण कृषि भूमि, ग्रामीण रिहायशी भूमि या चारागाह भूमि। तो जो बच्चों इसका जो सही आंसर है वो है हमारा डी ऑप्शन, यानी ग्रामीण जलाशय और चारागाह भूमि। तो ग्रामीण जलाशय और चारागाह भूमि ये दोनों ही हमारे सामुदायिक संसाधनों के अंतर्गत आते हैं। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों, पेट्रोलियम। अगर बात की जाए पेट्रोलियम, पेट्रोलियम उत्पादक एवं उर्वरकों को ग्रहण करने के लिए बनाया गया पत्तन कौन सा है, जो पेट्रोल के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो पेट्रोलियम के लिए बनाया गया जो पत्तन है वो है हमारा बच्चों कांदला पत्तन। कांदला पत्तन कहाँ है बच्चों? गुजरात में है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, स्तंभ फर्स्ट का मिलान स्तंभ सेकंड से करना है और सही विकल्प का चयन करना है। तो इसके अंदर अगर बात की जाए कि आ, मैं आपको इसके अंदर डायरेक्टली आंसर बता देता हूँ। तो इसका आंसर जो है, इसका आंसर जो है बच्चों ये डी सही है। ठीक है, अब डी कैसे है कि अगर बात की जाए जैसे नॉर्थ सेंट्रल, तो नॉर्थ सेंट्रल हमारा इलाहाबाद में आ जाएगा। ठीक है, और इसके साथ साथ ईस्ट सेंट्रल, ईस्ट सेंट्रल जो है हमारा वो आ जाएगा हाजीपुर में। इसके साथ साथ हमारा जो है वेस्ट सेंट्रल जो है वो आ जाएगा हमारा, वेस्ट सेंट्रल हमारा जबलपुर में आ जाएगा, और साउथ सेंट्रल हमारा सिकंदराबाद आ जाएगा। तो ये बच्चों इसके हिसाब से हमारा आंसर डी हमारा बिल्कुल सही आंसर है। ये बच्चों एक पैसेज है, आप एक बार पैसेज को पढ़ लीजिएगा, पैसेज से संबंधित आंसर्स आपको बताने हैं इसके अंदर। ठीक है, नेक्स्ट बच्चों हमारा खंड ग है, इसमें हमारा जो पहला प्रश्न है तीन नंबर का है। तो जिनमें से हमारा जो पहला प्रश्न है, मानव प्रकृति के नियम को बेहतर ढंग से समझने के बाद ही प्रौद्योगिकी का विकास कर पाया है। मानव के प्राकृतिकरण के संदर्भ में इस कथन का मूल्यांकन कीजिए। तो बच्चों इसके अंदर बोल रखा है कि मानव ने किस प्रकार के प्रकृति के नियम को बेहतर ढंग से समझकर प्रौद्योगिकी का क्या किया है बच्चों, विकास किया है। तो ये बात सही है, आप लोगों ने देखा होगा जैसे सबसे पहले मनुष्य ने वायु की गति के नियम को समझा। जब मनुष्य ने सबसे पहले वायु की गति के नियम को समझा तभी तो उसने वायुयान का निर्माण किया ना, तो पहला ये हो जाएगा। इसके साथ साथ जब मनुष्य ने क्या किया, घर्षण और ऊष्मा, मनुष्य ने दो पत्थरों को लिया और उसे घिसा, तो घर्षण और ऊष्मा की सोच ने किसको उत्पन्न किया, आग की खोज करी। इसके साथ साथ डीएनए जब खोज हुई थी, यानी डीएनए की जब खोज हुई थी, तो इससे अनेक बीमारियों पर विजय प्राप्त किया गया। तो इन उदाहरणों से हम कह सकते हैं कि मनुष्य ने प्रकृति के नियम को समझकर प्रौद्योगिकी का विकास किया है। तो आपको आंसर इसमें यही बताना है कि किस प्रकार से, पहला आपको यही बताना है कि मनुष्य ने वायु की गति के नियम को समझकर वायुयान का निर्माण किया। दूसरा आपको बताना है कि डीएनए की खोज से अनेक अनुवांशिक बीमारियों पर विजय प्राप्त की गई। और तीसरा आपको बताना है कि मनुष्य ने घर्षण और ऊष्मा की सोच से किसका निर्माण किया था, आग की खोज की थी।
नेक्स्ट हमारा इसी में हमारा सेकंड जो क्वेश्चन है अथवा में, इनमें क्वेश्चन है मानवीय क्रियाओं की छाप प्रकृति पर, मानवीय क्रिया की छाप प्रकृति के मानवीकरण के संदर्भ में इस कथन की पुष्टि कीजिए। यानी इसमें क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि मानव प्रयासों की छाप प्रकृति पर दिखाई देती है, तो हम कह सकते हैं कि हाँ बच्चों, मानव प्रयासों की छाप प्रकृति पर दिखाई देती है। ठीक है, अब ये कैसे, जैसे इनको कुछ उदाहरण द्वारा समझा जा सकता है कि जैसे पहाड़ों पर तरंगित नुमा यानी सीढ़ी नुमा कृषि करना, मानव निर्मित उपग्रह यानी जो सैटेलाइट्स है वो अंतरिक्ष में भेजना, ठीक है ना, समुद्र पार महामार्गों का निर्माण करना, ठीक है ना, और इसके साथ साथ जो हमारे तटीय यानी भारत के जो भारत के या जैसे पत्तन हो गए, बंदरगाहों का निर्माण करना, फ्लाईओवर, सड़क, पुल, इन सभी चीज़ों का निर्माण करना। तो ये सभी चीज़ें क्या दर्शाती हैं कि मानव प्रयासों की छाप ये सर्वत्र हैं, यानी मानव मानव प्रयासों की छाप को प्रकृति पर स्पष्ट रूप से नजर आती हैं। तो इसमें आंसर बच्चों आपको यही बताना है कि मानव निर्मित उपग्रहों का यानी सैटेलाइट्स का अंतरिक्ष में भेजना, ठीक है, सीढ़ी नुमा कृषि, इसके साथ साथ विशाल नगर, विश्राम स्थल, तरंगित पहाड़ियाँ, चारागाह और बंदरगाहों का विकास, ये सभी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। तो बच्चों नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि भारत में जनसंख्या वृद्धि की प्रवस्था यानी ग को यानी उन्नीस सौ इक्यावन से लेके उन्नीस सौ इक्यासी को जनसंख्या विस्फोट की अवधि के रूप में क्यों माना जाता है, कोई तीन कारण दीजिए। तो बच्चों आप लोगों ने पढ़ा भी होगा कि उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यासी के बीच क्या हुआ था। तो इसके अंदर भारत की जनसंख्या में विस्फोट होने के बहुत सारे कारण थे। ठीक है, पहला कारण क्या था बच्चों कि इस समय चिकित्सा सुविधाओं का विकास होने के कारण मृत्यु दर में इस समय कमी आ गई थी, यानी जब पहली बात तो इसमें मौतों में कमी आ गई। दूसरा क्या क्या हुआ कि भारत में अंतर्राष्ट्रीय प्रवास बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, यानी नेपाल से, पाकिस्तान से और बांग्लादेश से बहुत सारे शरणार्थी क्या आ गए थे, भारत में आ गए थे, जिसके कारण भारत की जनसंख्या में विस्फोट वृद्धि दर दर्ज की गई थी। ठीक है, और इसके साथ साथ हमारे भारत की अर्थव्यवस्था सुधरने भी लग गई थी और अधिकांश लोगों के जीवन की दशाओं में सुधार आ गया था। इन सभी कारणों से हमारे भारत की जनसंख्या में विस्फोट वृद्धि दर दर्ज की गई थी। नेक्स्ट अगर बात करते हैं, नेक्स्ट हमारा प्रश्न है भारतीय कृषि के विकास में सतत कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन यानी एन एम एस ए के उद्देश्य का वर्णन कीजिए।
तो बच्चों सतत कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन के उद्देश्य क्या है, निम्नलिखित है। जैसे पहला क्या है, सतत कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन कृषि को अधिक बढ़ावा दिया गया था। इसके साथ साथ जलवायु को अनुकूल बनाने के लिए स्थायी विशिष्ट एकीकृत कृषि, कृषि प्रणाली को बढ़ावा दिया गया था। और इसके साथ साथ मिट्टी के संरक्षण के लिए या मिट्टी को किस प्रकार से नमी बढ़ाया जा सकता है, उनमें नमी की मात्रा को किस तरह बढ़ाया जा सकता है, ये सारे मिशन किए गए थे या सुधार किए गए थे राष्ट्रीय मिशन के अंतर्गत। नेक्स्ट हमारा बच्चों प्रश्न है कि भारत की दक्षिण पश्चिम पठार प्रदेश यानी भारत के दक्षिणी पश्चिमी पठार प्रदेश जो है खनिज पेटी की मुख्य विशेषताएं बताइए। यानी दक्षिण पश्चिम खनिज पेटी की हमें क्या करनी है बच्चों, इसमें हमें विशेषता बतानी है। तो बच-, इस खनिज पेटी में बच्चों अगर बात की जाए कि हमारा भारत के दक्षिण पश्चिम खनिज पेटी की अगर विशेषता की बात की जाए तो ये पट्टी कर्नाटक, गोवा और तमिलनाडु की जो ऊंची या केरल के क्षेत्रों में आती है। यानी दक्षिण पश्चिम खनिज पेटी के कुछ क्षेत्र कौन-कौन से हैं, तो कर्नाटक, गोवा, तमिलनाडु और केरल है। और यहाँ क्या होता है, लोहा और बॉक्साइट यहाँ बहुत बड़ी मात्रा में पाया जाता है। यानी लोहा और बॉक्साइट की मात्रा क्या होती है, दक्षिण पश्चिम खनिज पेटी में बड़ी मात्रा में यहाँ इस खनिज की प्रधानता पाई जाती है। इसके साथ साथ यहाँ पर उच्च कोटि का लौह अयस्क, मैग्नीज और चूना पत्थर भी पाया जाता है। ठीक है, और लिग्नाइट को छोड़कर इस क्षेत्र में कोयला का मतलब लिग्नाइट जो है ये कोयले का ही एक प्रकार है बच्चों। तो यहाँ लिग्नाइट यानी कोयले को या लिग्नाइट कोयले को छोड़कर यहाँ अन्य कोयले का क्या है बच्चों, अभाव रहता है दक्षिण पश्चिम खनिज पेटी में। तो ये विशेषता होती है बच्चों दक्षिण पश्चिम खनिज पेटी की। इसी में एक और अथवा में एक और प्रश्न है इसके अंदर बच्चों कि एक प्रश्न है कि उत्तर पश्चिम खनिज पेटी की विशेषता बतानी है। तो अगर उत्तर पश्चिम खनिज पेटी की अगर विशेषता की बात की जाए तो पहला तो ये पट्टी कहाँ आती है, ये गुजरात हो गया और राजस्थान और अरावली के क्षेत्र शामिल है इसके अंतर्गत। कौन कौन से बच्चों, राजस्थान, अरावली और गुजरात के क्षेत्र इसके अंतर्गत शामिल है। और यहाँ तांबा, जिंक आदि यहाँ प्रमुख खनिज पाया जाता है। राजस्थान में बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट, संगमरमर, जैस्पर और जिप्सम इस प्रकार के पत्थर यहाँ समृद्ध रूप से पाए जाते हैं। कहाँ, राजस्थान में। और यहाँ मुल्तानी मिट्टी भी काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है। ठीक है, तो ये है हमारी उत्तर पश्चिम खनिज पेटी की विशेषताएं। नेक्स्ट अब बात करें खंड ग घ। इसके अंदर बच्चों पाँच पाँच नंबर के प्रश्न है, डिस्कस करते हैं। पहला है बच्चों कि विश्व में उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले पाँच कारकों की व्याख्या कीजिए। तो बच्चों अगर उद्योगों की मैंने आपको पढ़ाया भी है कि वे उद्योगों की अवस्थिति को क्या-क्या चीज़ें प्रभावित करती हैं, तो जैसे पूंजी, कच्चा माल, बाजार, परिवहन, ठीक है बच्चों, और श्रम, शक्ति और सरकार की नीतियाँ, ये सभी चीज़ें क्या करती हैं, उद्योगों को प्रभावित करती हैं। कौन कौन से बच्चों? बाजार, परिवहन, श्रम, कच्चा माल, शक्ति और पूंजी, ये विश्व में उद्योगों को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक हैं। और ये पेपर में बच्चों काफ़ी बार ये प्रश्न रिपीट होता रहता है ये प्रश्न, तो इसको जरूर याद करके जरूर जाइएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, कच्चे माल पर आधारित उद्योगों के वर्गीकरण का विश्लेषण पाँच शीर्षकों पर के अंतर्गत कीजिए। यानी जो उद्योग है तो उद्योग कच्चा माल मतलब कच्चा माल उद्योग किस प्रकार से प्रभावित करता है, तो इसकी उसकी विशेषता हमें क्या करनी है बच्चों इसके अंदर बतानी है। तो अगर बच्चों कच्चे माल के आधारित उद्योगों की अगर बात की जाए तो इसमें आता है हमारा कृषि आधारित उद्योग, खनिज आधारित उद्योग, रसायन आधारित उद्योग, वन आधारित उद्योग और पशु आधारित उद्योग। तो ये सभी प्रकार के जो उद्योग होते हैं ये कच्चे माल के आधार पर होते हैं। जैसे खनिज आधारित उद्योगों में क्या होता है बच्चों, तो खनिज आधारित उद्योग जो खनिजों के केवल होते हैं, जैसे कोयला, पेट्रोल, प्राकृतिक गैस, ठीक है ना, और तांबा हो गया, ये फैक्ट्रियाँ जो होती है ना, तो ये कच्चा माल इनके लिए यूज़ होता है। इसके साथ साथ कृषि आधारित उद्योग भी होता है, जैसे चीनी उद्योग जानते हो आप लोग, तो चीनी बनाने के लिए गन्ने की आवश्यकता होगी, तो गन्ना एक कच्चा माल है ना, और गन्ना एक कृषि आधारित भी उद्योग है। इसे रसायन उद्योग, वन उद्योग, पशु आधारित उद्योग, ठीक है, ये सभी उद्योग हमारे बच्चों आते हैं कच्चे माल के आधारित उद्योगों के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट हमारा बच्चों प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि विश्व में तरल और गैसीय पदार्थों के परिवहन के लिए पाइपलाइन परिवहन का व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है, उपयुक्त तर्कों का उदाहरण सहित पुष्टि कीजिए। तो आपको पता है बच्चों पाइपलाइन, इसमें हमें क्या बताना है कि पाइपलाइन परिवहन की विशेषताओं को वर्णन करना है। अगर पाइपलाइन परिवहन की विशेषता की बात की जाए तो बच्चों, तो पाइपलाइन परिवहन तरल पदार्थ के परिवहन के लिए परिवहन का सबसे बेहतर साधन है। यानी तरल पदार्थ, तरल और गैसीय पदार्थ यहाँ से आसानी से ट्रांसपोर्ट किए जा सकते हैं। इसके साथ साथ पाइपलाइन, इसके साथ साथ विश्व के अनेक भागों में रसोई गैस अथवा एलपीजी की आपूर्ति भी किससे होती है बच्चों? पाइपलाइन परिवहन के द्वारा ही किया जाता है। पाइपलाइन परिवहन का प्रयोग किस लिए? तरल पदार्थों के लिए और कोयले के परिवहन के लिए भी किया जाता है। इसके साथ साथ अगर बात की जाए जल, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस जैसे तरल एवं गैसीय पदार्थों से अबाधित प्रवाह और परिवहन के लिए पाइपलाइन व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है। आप सभी को पता ही होगा कि दुनिया का सबसे बड़ा पाइपलाइन कौन सा है बच्चों? बिग इंच है। कौन सा है बच्चों? बिग इंच। इसके साथ साथ अगर बात की जाए कि पाइपलाइन परिवहन, तो पहला तो क्या है, ये परिवहन का एक तरह से कह सकते हैं तीव्रतम साधन है।
तीव्र गति से जाया जा सकता है। और एक बार निर्माण करने के बाद क्या होता है बच्चों, पाइपलाइन परिवहन के ये फ़ायदा क्या है कि एक बार इसका निर्माण कर दिया जाए तो वर्ष भर इससे लाभ कमाया जाता है। ये सभी ये सभी विशेषताएं पाइपलाइन परिवहन की होती है। तो बच्चों नेक्स्ट प्रश्न की अगर बात की जाए तो नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किसे कहते हैं एवं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के दो प्रकारों की व्याख्या कीजिए। तो अगर बच्चों तो बच्चों अगर हम अंतर्राष्ट्रीय अगर बात की जाए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के बारे में, तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किसे कहते हैं बच्चों? तो क्या होता है, जो अलग-अलग देशों के बीच क्या होता है, राष्ट्रीय सीमाओं के आर पार जब विभिन्न वस्तुओं और सेवाओं का आदान प्रदान होता है तो इस प्रकार के व्यापार को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहा जाता है। इसके साथ साथ अगर बात की जाए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के दो प्रकार होते हैं, एक होता है द्विपाक्षिक और एक होता है बहुपाक्षिक। यानी द्विपाक्षिक और बहुपाक्षिक व्यापार के बारे में समझते हैं। द्विपार्श्विक या पार्श्विक व्यापार किसे कहते हैं? जब व्यापार दो या दो से अधिक देशों के बीच होता है। द्विपाक्षिक व्यापार का अर्थ होता है जब व्यापार दो देशों के मध्य होता है तो उसे हम द्विपार्श्विक व्यापार कहते हैं। इसके साथ साथ बहु बहुपार्श्विक व्यापार उसे कहते हैं जब व्यापार या वस्तुओं एवं सेवाओं का आदान प्रदान बहुत सारे देशों के मध्य होता है तो उसे हम बहुपार्श्विक व्यापार कहते हैं। तो ये होता है बच्चों द्विपाक्षिक और बहुपार्श्विक व्यापार के अंदर अंतर। नेक्स्ट बच्चों प्रश्न की बात करते हैं। इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में सतत पोषणीय विकास का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए मुख्य रूप से पारिस्थितिकीय सतत पोषणीय पर बल देना होगा। इस कथन का मूल्यांकन कीजिए। तो बच्चों इस कथन का हमें जो बा-, बारे में बताना है ये हमें इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र से संबंधित हमें बताना है। तो पहली बात तो ये, पहली और महत्वपूर्ण आवश्यकता ये है कि इसके अंदर क्या किया गया था बच्चों, जल प्रबंधन नीति का कठोरता से लागू किया गया था कि जो जल है यानी जल को वेस्ट ना किया जाए, तो जल प्रबंधन नीति का कठोरता से पालन किया जाए। इसके साथ साथ इसके साथ साथ इसके अंदर ये किया गया था कि कृषि के अंतर्गत खट्टे फसलों की खेती के लिए काफ़ी प्रोत्साहित किया गया था, यानी किसानों को ये कहा गया था कि खट्टे फसलों का आप उत्पादन कीजिए। इसके साथ साथ कमान क्षेत्र यानी इंदिरा गांधी कमान क्षेत्र में नालों को पक्का करना था, भूमि विकास और समतल और बाड़ेबंदी पद्धति को काफ़ी जारी रखना था और जल के क्षति को क्या करना था बच्चों, कम करना था। इसके साथ साथ जो जल क्रांतता होती है, जल क्रांतता का अर्थ क्या होता है बच्चों, कि जो किसान पहले क्या होता था कि फसलों में आवश्यकता से ज़्यादा सिंचाई कर देता था, ठीक है, तो इसको भी रोकने का मतलब इंतजाम किया गया था इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र के अंतर्गत। इसके अंतर्गत मेखला निर्माण को बढ़ावा दिया गया। मेखला निर्माण का अर्थ होता है कि जब खेती की जाती है तो यानी खेतों के आसपास क्या कर दिया जाता है बच्चों, पहले तो पेड़ लगा दिए जाते हैं और खेतों के मध्य में मेखला निर्माण कर दिया जाता है। ठीक है, तो ये सारे काम किए गए थे इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में। किसको बच्चों? कृषि को प्रोत्साहित करने के लिए या कृषि को बढ़ावा देने के लिए। नेक्स्ट प्रश्न हमारा आता है बच्चों, भारत का सड़क जाल विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सड़क जाल है। ये बात तो सही है कि भारत का जो सड़क जाल है वो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सड़क जाल है, ठीक है ना। इसके बारे में हमें बताना है। तो बच्चों आप लोगों को तो पता होगा कि प्रति वर्ष लगभग पिचासी प्रतिशत यात्री हमारे भारत में सड़क परिवहन का इस्तेमाल करते हैं। लगभग पिचासी प्रतिशत जो लोग होते हैं या जो मतलब हाँ यात्री कह लो कि भारत में सड़कों का प्रयोग करते हैं। और सत्तर प्रतिशत जो भार है यातायात का परिवहन सड़कों द्वारा किया जाता है, यानी सत्तर प्रतिशत जो वजन होता है, मतलब कहते हैं जो सामान होता है, वो सड़क परिवहन के द्वारा आयात निर्यात या आवागमन किया जाता है। निर्माण एवं रखरखाव के उद्देश्य से सड़कों को कई भागों में बांटा गया है। आपको पता ही होगा कि अगर बात की जैसे आपको पता है राष्ट्रीय महामार्ग, राज्य महामार्ग, जिला महामार्ग और ग्रामीण सड़कों के रूप में इसे वर्गीकृत किया गया है। राष्ट्रीय महामार्ग राज्यों की राजधानियों को क्या करता है, प्रमुख नगरों और पत्तनों के साथ जोड़कर देखा जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं बच्चों, राष्ट्रीय महामार्ग के रूप में वर्गीकृत करते हैं। पहला हमारा आता है बच्चों राष्ट्रीय महामार्ग, दूसरा आता है हमारा राज्य महामार्ग। अब राज्य महामार्ग क्या करता है, जिला मुख्यालयों को क्या करता है, अन्य शहरों से जोड़ता है, अन्य महत्वपूर्ण सड़कों से या शहरों से जोड़ता है। इसके साथ साथ तीसरे नंबर पे आता है जिला सड़कें, और जिला मुख्यालय, ये जिला सड़कें क्या करती हैं, जिला मुख्यालय को जिले के अन्य हिस्सों से जोड़ती हैं। और चौथा आता है ग्रामीण सड़कें, ये क्या करती हैं, आपस में यानी आसपास के क्षेत्रों को जोड़ती हैं ग्रामीण सड़कें। इसके साथ साथ एक बात की जाए बच्चों, एक अन्य सड़क भी आती है जिसे हम कहते हैं सीमावर्ती सड़कें। सीमावर्ती सड़कों का मतलब क्या होता है कि सीमावर्ती सड़कें वह सड़कें होती हैं जो अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के सहारे बनाई जाती हैं। बेसिकली क्या किया जाता है, ये सैन्य दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, यानी सेनाओं का जो सामान होता है वो आना जाना इन सीमावर्ती सड़कों से किया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि इस प्रकार से कि भारत का जो सड़क जाल है वो दुनिया या विश्व का सबसे बड़ा सड़क जाल है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, भारतीय रेल जाल विश्व के सर्वाधिक लंबे रेल जालों में से एक है। ठीक है बच्चों, तो इसके अंदर हमें बताना है भारतीय रेल के बारे में।
आपको पता ही होगा भारतीय रेल सरकार का विशालतम उद्योग एक तरह से कह सकते हैं उद्यम है, और ये माल और यात्री दोनों को ही एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाता है। यानी रेल परिवहन क्या करता है कि वस्तु को भी ले जाता है, ठीक है, सामान को भी ले जाता है, और इसके साथ साथ व्यक्ति का भी परिवहन करता है। और ये रेल परिवहन हमारे देश की आर्थिक स्थिति के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, यानी देश की अर्थव्यवस्था इसी के द्वारा ही चलती है। इसके साथ साथ भारतीय रेल विभिन्न प्रकार की संस्कृति, धर्म, जाति, ये लोगों को क्या करती है, आपस में जोड़ती है। और भारत में 16 रेलवे जोन है, यानी 16 मंडल में बांटा गया है। और कोंकण रेलवे का विकास भी भारतीय रेल का एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। कोंकण रेलवे लाइन रेल प्रणाली को उन्नत किया गया है, यानी विस्तार किया गया है। भारत में लगातार रेल व्यवस्था को और ज़्यादा क्या किया जा रहा है बच्चों, विकास किया जा रहा है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि भारतीय रेल जाल विश्व के सर्वाधिक लंबे जेल रेल मार्गों में से एक है। ठीक है बच्चों, अब नेक्स्ट आता है हमारा खंड ड, जिसके अंदर हमारा मानचित्र है। तो ये इसमें हमारे मानचित्र से संबंधित प्रश्न है। तो अगर बात की जाए, जैसे आपको पता ही है प्रश्न है, मतलब इसके अंदर अफ्रीका का सबसे बड़ा देश कौन सा है बच्चों, तो इसमें है अल्जीरिया। कौन सा जीरिया बच्चों? अल्जीरिया क्या है हमारा सबसे, बात यह सबसे बड़ा देश है अफ्रीका का। दूसरा है विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि का एक क्षेत्र कौन सा है बच्चों, तो विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि का एक क्षेत्र कौन सा है, पंपाज। तो पंपाज जो है वो विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि का एक क्षेत्र है। नेक्स्ट अगर बात की जाए प्रमुख समुद्री पत्तन, तो अगर समुद्री प्रमुख समुद्री पत्तन की बात की जाए तो इसके अभी मैप में हम बात करेंगे योकोहामा। योकोहामा एक समुद्री पत्तन है। ठीक है बच्चों, योकोहामा क्या है, एक समुद्री पत्तन है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा नौ परिवहन नहर। नौ परिवहन नहर मतलब कौन सा है बच्चों, तो इसके अंदर नौ परिवहन बताना है। नौ परिवहन नहर कौन सा है हमारा, पनामा नहर, जो उत्तरी अमेरिका को दक्षिणी अमेरिका से जोड़ता है। इसके साथ साथ हमें बताना है अंतर्राष्ट्रीय वायु पत्तन। एक हमें अंतर्राष्ट्रीय वायु पत्तन बताना है, तो इसमें वॉशिंगटन भी बता सकते हैं, वॉशिंगटन या वॉलिंगटन, तो वॉशिंगटन ठीक है। नेक्स्ट हमारा है ऑस्ट्रेलिया पार महाद्वीप रेल मार्ग का सबसे पश्चिम स्टेशन का नाम बताना है। तो बच्चों अगर बात की जाए ऑस्ट्रेलिया पार महाद्वीप यानी यानी ऑस्ट्रेलिया रेलवे के बारे में बात की, जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सबसे बड़ा रेलवे है, इसका जो पश्चिम का स्टेशन कौन सा है बच्चों, तो इसका पश्चिम का स्टेशन है स्वेज। कौन सा बच्चों, स्वेज, इसका सही आंसर है।
नेक्स्ट है कि दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश, तो दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है बच्चों ब्राज़ील। ब्राज़ील इसका सबसे बड़ा है, ठीक है ना, देश है। तो इसको हम मैप में अगर देखें तो मैप में यहाँ देखिए, थोड़ा सा मैं इसे बड़ा कर देता हूँ। तो अगर बच्चों बात की जाए हमारा अफ्रीका का सबसे बड़ा देश कौन सा है बच्चों? अल्जीरिया। कौन सा? अल्जीरिया अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। नेक्स्ट अगर बात की जाए विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि का क्षेत्र, तो विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि का क्षेत्र, तो इसका ये रहा पंपास, तो इसका ये रहा पंपास, यानी दक्षिणी अमेरिका में कौन सा बच्चों?
क्षेत्र, यानी दक्षिणी अमेरिका में कौन सा बच्चों?
पंपास। तीसरा है हमारा प्रमुख समुद्री पत्तन, तो प्रमुख अगर समुद्री पत्तन की बात की जाए तो हमारा प्रमुख समुद्री पत्तन है हमारा योकोहामा। ये आपको दिख रहा होगा जापान की तरफ है हमारा योकोहामा एक प्रमुख समुद्री पत्तन है। नौ परिवहन के रूप में जाना जाने वाला कौन सा है बच्चों? पनामा नहर। पनामा नहर एक नौ परिवहन का क्षेत्र है। नेक्स्ट है एक प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय वायु पत्तन, तो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय वायु पत्तन कौन सा है बच्चों? हमारा प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय वायु पत्तन है हमारा ओकलैंड, ऑकलैंड, जो ऑस्ट्रेलिया में है। कौन सा बच्चों? ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का अगर बात की जाए, ऑस्ट्रेलिया महा, पार महाद्वीप रेल मार्ग का सबसे पश्चिम का स्टेशन कौन सा है बच्चों? तो ये हमारा पर्थ। कौन सा है बच्चों? पर्थ। आपको पता होगा कि जो हमारा आंसर कौन कौन से हैं, जैसे अगर ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए तो पर्थ, सिडनी, मेलबोर्न, ये तीन प्रमुख स्टेशन है। तो इसका पश्चिम स्टेशन का नाम क्या है बच्चों? पर्थ। क्या नाम है बच्चों? पर्थ। इसके साथ साथ दक्षिणी अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? ब्राजील। दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है बच्चों? ब्राजील। तो ये तो बच्चों हमारा रहा वर्ल्ड का मैप। तो ये हमारा आशा है आपको ये मैप समझ में आ गया होगा। अब इंडिया के बारे में बात करते हैं। तो बच्चों इंडिया में हमारा जो है प्रश्न है हमारा, बात करेंगे बच्चों हमारे इंडिया वाले मैप से। तो इंडिया वाले मैप का हमारा पहला प्रश्न है, आप पहले पढ़ लेंगे। देखो, भारत के दिए गए सर्वाधिक रे, राजनीतिक रेखा मानचित्र पृष्ठ तेईस पर निम्नलिखित सात भौगोलिक लक्षणों में से किन्हीं पांच को उपयुक्त चिन्हों द्वारा अंकित कीजिए और उनके नाम लिखिए। कहने का मतलब इसमें सात प्रश्न है और हमें इसके अंदर से पांच हमें बताने हैं। तो बच्चों पहला हमारा इसके अंदर प्रश्न है कि सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो बच्चों हमारा सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है बच्चों? हमारा बिहार है। तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है बच्चों? बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस मिलियन, दस मिलियन से अधिक जनसंख्या वाला भारत का राज्य कौन सा सबसे पुराना राज्य? अगर बात की जाए कि हाँ दस मिलियन से अधिक जनसंख्या वाला भारत का सबसे पूर्वी नगर कौन सा है बच्चों? तो गुजरात है। कौन सा बच्चों? गुजरात है। इसके साथ साथ कपास का अग्रणी उत्पादक राज्य, यानी कपास की खेती सबसे ज़्यादा कहाँ होती है बच्चों? तो अगर बात की जाए कपास की खेती के लिए, तो बच्चों कपास की खेती के लिए सबसे अग्रणी हमारा राज्य कौन सा है बच्चों? गुजरात। कौन सा है बच्चों? गुजरात में सबसे ज़्यादा कपास की खेती होती है। तो अब नेक्स्ट बात करते हैं उत्तर प्रदेश में स्थित तेल शोधनशाला। तो बच्चों उत्तर प्रदेश में जो हमारा तेल शोधनशाला कौन सा है बच्चों? तो हमारा मथुरा। कौन सा है बच्चों? मथुरा हमारा तेल परिशोधनशाला है। नेक्स्ट है तमिलनाडु में स्थित एक कोयले की खान का नाम बताइए। तो तमिलनाडु में स्थित एक कोयले की खान कौन सा है बच्चों? नवेली। तो नवेली क्या है? तमिलनाडु में स्थित एक क्या है? कोयले की खान है। नेक्स्ट है उड़ीसा में स्थित एक समुद्री पत्तन। तो बच्चों उड़ीसा में कौन सा है बच्चों? पारादीप एक समुद्री पत्तन है। कौन सा बच्चों? पारादीप एक समुद्री पत्तन है। इसके साथ साथ पंजाब में स्थित एक अंतर्राष्ट्रीय वायु पत्तन। तो पंजाब में स्थित एक अंतर्राष्ट्रीय वायु पत्तन कौन सा है बच्चों? आपका अमृतसर। कौन सा है बच्चों? अमृतसर। इसमें दो आ जाएगा बच्चों, यानी पंजाब में दो हैं, एक है अमृतसर और एक है आपका राजा सांसी। कौन सा बच्चों? राजा सांसी। ये दो हैं, पंजाब में दो अंतर्राष्ट्रीय वायु पत्तन है, राजा सांसी और कौन सा है बच्चों? अमृतसर। चलो इसे मैप में देखते हैं। तो बच्चों ये रहा हमारा मैप में, तो दिख रहा है आप लोगों को, ये रहा अमृतसर। तो क्या बोला है मैंने? पंजाब में स्थित एक समुद्री एक अंतर्राष्ट्रीय वायु पत्तन कौन सा बच्चों? अमृतसर। दूसरा उत्तर प्रदेश का एक तेल परिशोधनशाला कौन सा है बच्चों? मथुरा। कौन सा है बच्चों? मथुरा। इसके साथ साथ भारत में सबसे अधिक अगर बात की जाए, क्या है बच्चों हमारा प्रश्न? भारत में सबसे अधिक, भारत में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है बच्चों? बिहार है। कौन सा है बच्चों? बिहार। इसके साथ साथ नेक्स्ट कौन सा है? हमने बात करी थी कौन सा बच्चों कि भारत में अगर बात करें तमिलनाडु में कौन सी कोयले की खान है, तो कौन सा है बच्चों? तो नवेली। कौन सा है बच्चों? नवेली कोयले की खान कौन सी है? नवेली कोयले की खान तमिलनाडु में है। ठीक है। कपास की खेती सबसे ज्यादा कहाँ होती है बच्चों? गुजरात में। कहाँ होती है बच्चों? गुजरात में। उड़ीसा का एक प्रमुख समुद्री पत्तन कौन सा है बच्चों? पारादीप। कौन सा है बच्चों? पारादीप। ठीक है ना, उड़ीसा का। और इसके साथ साथ अगर बात की जाए भारत का पूर्वी एक ऐसा शहर का नाम बताइए जहाँ क्या है वो, जो एक ऐसा शहर हो जो जहाँ टेन मिलियन जनसंख्या हो, तो कौन सा बच्चों? कलकत्ता। कौन सा बच्चों? पश्चिम बंगाल में कलकत्ता। तो ये तो रहा हमारा बच्चों सैंपल पेपर, ये हमारा फर्स्ट सैंपल पेपर है, तो ये तो हमने सॉल्व कर लिया है। नेक्स्ट सैंपल पेपर आपका जल्द ही अपलोड कर दिया जाएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।